हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सभी ठीक होंगे। दोस्तों, आज की रेसिपी में हम गांव के तरीके से सोयाबीन और आलू टमाटर की सब्जी बनाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम देर न करते हुए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सोयाबड़ी की सब्जी बनाने के लिए एक कटोरी सोयाबड़ी को हमने भिगो कर रख दिया था और इस तरीके से हमने पानी निचोड़ दिया है। दो टमाटर का हमने पेस्ट बना लिया है और यहाँ पे दो आलू को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के बॉयल कर लिया है। हमने टमाटर का पेस्ट मिक्सर जार में नहीं बनाया है, कद्दूकस कर लिए हैं। कढ़ाई में हमने रिफाइंड तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है तो अब हम सोयाबड़ी को डाल देंगे और चलाते हुए हमें गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लेना है। इस तरीके से सोयाबड़ी की सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। सोयाबड़ी को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। रिफाइंड तेल को हम एक कटोरी में रख देते हैं। उसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल डाल देंगे। आप रिफाइंड तेल में भी सब्जी बना सकते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची डाल देंगे, वन फोर टी स्पून हींग डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। आप एक बड़े प्याज को कद्दूकस करके डाल सकते हैं। कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे और 10 सेकंड के लिए सभी चीज़ों को भून लेंगे। उसके बाद हम टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। उसी कटोरी से हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। दोस्तों, इस तरीके से आप सोयाबीन आलू की सब्जी ज़रूर ट्राई करना। दो चम्मच दरदरा कुटा हुआ धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मसाले डालने के बाद टमाटर के पेस्ट को हमें तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लेना है, जब तक कि तेल अलग ना होने लगे। तो टमाटर का पेस्ट परफेक्ट पक गया है, आप देख सकते हैं बहुत ही कलर बहुत ही अच्छा आया है। अब हम उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को हमें एक मिनट के लिए मसाले में मिक्स करना है। उसके बाद हम सोयाबड़ी डाल देंगे। सोयाबड़ी को भी हमें एक मिनट के लिए मसाले में मिक्स करना है। अब हम सब्जी में एक छोटा गिलास पानी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मिक्स करने के बाद हमें सब्जी को चार मिनट के लिए तेज़ आंच पर पका लेना है। तो सब्जी पक गई है, आप देख सकते हैं। अब हम एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। अगर आप सब्जी में कटा हुआ हरा धनिया डालना चाहते हैं तो डाल दें, लेकिन हमने नहीं डाला है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। दोस्तों, अगर आप सोयाबड़ी की सब्जी को सूखी बनाना चाहते हैं तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। सोयाबड़ी आलू टमाटर की सब्जी को आप चपाती, पूरी, पराठा, चावल के साथ खा सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल के होम्स कुकिंग को लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।